Hello everyone, welcome back to the channel. और कैसे हो आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे, सेहतमंद होंगे, खुशहाल होंगे और अपना अच्छी तरह से ध्यान रख रहे होंगे। हम सभी मज़े में हैं। पूरे हफ्ते वॉशिंग मशीन जो है कपड़े धोती है, लेकिन आज वॉशिंग मशीन को साफ़ करने का दिन है। हफ्ते में एक बार मैं इसको कोशिश करती हूँ कि अंदर से सफाई करती जाए। देखिए ऊपर तो रोज़ ही इसमें कपड़ा लगता रहता है। एक्चुअली मेरा जो ये वॉशिंग मशीन है ना, ये सैमसंग का है और ये ना एक ऐप कनेक्टेड वॉशिंग मशीन है। तो ये है ना, इसका जो ऐप है वो मुझे प्रॉम्प्ट करती रहती है कि टब क्लीनिंग का टाइम आ गया है। तो पहले वाली जितनी भी मेरी वॉशिंग मशीन्स थी वो तो मैं अपने इंट्यूशन से उसको क्लीन कर लेती थी, बट जैसे ही अभी मुझे प्रॉम्प्ट होता है कि टब क्लीन करना है तो फिर that day मैं इसको टब क्लीनिंग पे लगा देती हूँ। तो कल रात मुझे प्रॉम्प्ट आया था टब क्लीन करना है, आज फिर मैंने सोचा कि कपड़े बाद में धुलेंगे, पहले टब को क्लीन कर लिया जाए। सुबह के जो थोड़े बहुत काम होते हैं वो निपटाए जा चुके हैं। एक्चुअली ये दोपहर के खाने की तैयारी हो रही है। बहुत दिनों से बहुत ज़ोर से मेरा मन हो रहा था कि भिंडी की सब्ज़ी बनाऊं, बट मैं अपने आप को रोक रही थी कि थोड़े वक्त बाद ये जो सर्दी की सब्ज़ियां हैं तो सब चली जाएंगी, फिर ये भिंडी करेले ही खाने हैं। पर पता नहीं क्यों बहुत ज़ोर से मन हो रहा था कि भिंडी बनाई जाए, तो मैं गई थी सब्ज़ी लेने। मुझे अच्छी अच्छी ये छोटी छोटी भिंडियाँ दिख गई तो मैं ले आई हूँ और आज मैं भिंडी की सब्ज़ी बनाऊँगी। पूरी सर्दी नहीं बनाई मैंने, आजकल तो भिंडियाँ अच्छी वाली सर्दी में भी अवेलेबल होती हैं, बट यही सोच के कि सर्दी की जो सब्जियां हैं पहले उन्हें एंजॉय कर लें, गर्मियों के लिए भिंडी को रख देंगे।
Welcome back to the channel. और वीकेंड आ चुका है, आज है सैटरडे। सैटरडे को हस्बैंड की छुट्टी होती है और मैं बहुत सारी चीज़ें प्लान करती हूँ। वीकेंड है ये सोचकर कि हस्बैंड भी घर पे होंगे तो ये करा जा सकता है, वो करा जा सकता है, बट इवेंचुअली मेरा काम ज़्यादा ही हो जाता है। आराम वाराम जो भी मैंने प्लान किया होता है या ऐसी आउटिंग जो लीजर रिलेटेड हो वो सब थोड़ा पोस्टपोन होती चली जाती है और वो सारी चीज़ें ज़रूरी है अगले हफ्ते की तैयारी के हिसाब से वो प्राइमरी हो जाती है। तो सारा का सारा मेरा वीकेंड यूजुअली यही सब में निकल जाता है। और आने वाले हफ्ता तो और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि चार मार्च से मेरे बच्चों के एग्ज़ाम भी शुरू हो रहे हैं, फाइनल एग्ज़ाम्स हैं ये, तो थोड़ा बच्चों के साथ साथ मॉमीज़ के भी एग्ज़ाम होते ही हैं, उनकी भी you know बराबर ज़िम्मेदारी वाला एहसास उनका चलता रहता है कि बच्चे कहीं बीमार ना हो जाएं, टाइमली ये हो वो हो, सो that exams के दौरान कोई डिफ़िकल्टी ना हो। तो आगे मेरा जो टाइम है वो काफ़ी ज़्यादा बिज़ी बिज़ी रहने वाला है। तो आज मेरा मन आ रहा है कि मैं ना एक प्रॉपर छुट्टी के दिन वाली थाली बनाऊं। मैंने बहुत वक्त से कोई थाली बनाई भी नहीं है। यूजुअली छुट्टी के दिन है ना, हम लोग ऐसे दाल चावल सब्ज़ी roti इस तरह का Lunch बनाती थी मैं पहले, पर अभी कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ काम निकल आता है।
तो बहुत वक्त से मैंने Lunch में ये सभी चीज़ें नहीं बनाई हैं, तो आज मैं एक अच्छी सी सिंपल सी इजी सी क्विक सी थाली बनाऊंगी। कुछ एक टिप्स एंड ट्रिक्स बहुत अच्छी वाली आपके साथ शेयर करूंगी, जिनसे आपको भी आपके kitchen में काफ़ी हेल्प हो सकती है और आप भी फटाफट से खाना बना सकते हो। एंड uh, मुझे याद आ रहा है, मुझे बहुत सारे दोस्त बोलते हैं कि आपके पास इतने सारे कुकवेयर हैं तो क्या आप सभी का इस्तेमाल करते हैं? तो येस, मैं सभी का इस्तेमाल करती हूँ। डिपेंड्स कि किस रेसिपी में किसकी ज़रूरत लगेगी, कौन सी चीज़ किस में अच्छी बन सकती है, तो मैं उस हिसाब से कुकवेयर का इस्तेमाल करती हूँ। तो बहुत सारे कुकवेयर मैं बहुत वक्त से इस्तेमाल कर रही हूँ और उनमें से काफ़ी सारे तो मेरे एकदम फेवरेट हो गए हैं, जो आप मुझे बहुत फ्रीक्वेंटली इस्तेमाल करते हुए भी देखते हो। और अगर आप, मैं बोलूँगी अगर आप ये ख़रीदना चाह रहे हो तो आपको अच्छा ही लगेगा, क्योंकि मुझे अभी काफ़ी वक्त हो गया इनको इस्तेमाल करते हुए और मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आ रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले मैं फटाफट से आपको दिखा देती हूँ मेरे फेवरेट कुकवेयर जो मुझे मेरे kitchen में मस्ट ही हैं। आजकल मैं उनका बहुत इस्तेमाल करती हूँ और उसके बाद फटाफट से बनाएंगे आज की थाली। तो मेरे फेवरेट कुकवेयर्स में सबसे पहला है ये कुकर। ये एक तीन लीटर का कुकर है और ये है ना ट्राई प्लाई स्ट्रक्चर से बना हुआ है, मतलब इसका थ्री लेयर कंस्ट्रक्शन है। और मुझे कुकर जो होता है ना, तीन तरह के कुकर आते हैं, उसमें से ये जो आउटर लिड है ना, ये मेरा दी मोस्ट फेवरेट है and it is from the brand the Indus Valley. और ये तीन कैपेसिटी में आते हैं, 1.5 लीटर, 3 लीटर जो कि मेरे पास है, और एक इससे भी बड़ा होता है 5 लीटर। तो आपकी फैमिली अगर बड़ी है तो आप 5 लीटर वाला भी ले सकते हो, छोटा भी ले सकते हो अगर फैमिली छोटी है। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि एक ही कुकर में एक ही साथ आप दाल चावल दोनों साथ में कैसे बना सकते हो, टाइम भी काफ़ी सेव हो जाएगा। और ये कुकर फूड सेफ मटेरियल से बना है, it has no harmful coatings और इसकी जो थिकनेस है वो है 2.5 mm and it has a three layer construction. It is easy to clean, dish washer friendly भी है और इंडक्शन फ्रेंडली। नेक्स्ट कुकवेयर जो मेरा एब्सोल्यूट एब्सोल्यूट फेवरेट है वो है ये लोहे का वोक। ये वुडन हैंडल के साथ आता है और ये प्योर हंड्रेड परसेंट आयरन से बना हुआ है। और इसमें ना स्टर फ्राई करना और सब्ज़ी वब्ज़ी बनाना, नूडल वगैरह बनाना बहुत आसान है। जब भी कभी मुझे ऐसी सब्जियां बनानी होती हैं जो सूखे मैं बनाना पसंद करती हूँ तो मैं ज़्यादातर इस वॉक में बनाती हूँ। इसकी बनी हुई सब्ज़ी का टेस्ट भी एकदम अलग ही होता है। This cookware fortifies your food with iron and this wok comes pre-seasoned. It is perfect for making noodles, stir fry, saute, frying, जो चाहें आप इसमें कर सकते हैं। Also, Indus Valley cookwares are 100% natural cookwares and long lasting too. और another my really favorite cookware जो आप मुझे बहुत बार मेरी वीडियोस में लाइक वेरी फ्रीक्वेंटली यूज़ करते हुए देखते हो, वो है ये इंडस वैली का कढ़ाई। इसका जो थिकनेस है वो थ्री एम एम है। ऑल्सो इसका जो ये बेस है ना, ये इंडक्शन फ्रेंडली है। ऑल्सो इसका जो मटेरियल है इसकी वजह से it becomes dish washer friendly too, easy to clean है, इवन हीटिंग होती है तो खाना बनाना इसमें बहुत आसान है। Also it has no harmful coatings and it preserves nutrients. और नेक्स्ट जो कुकवेयर है ये मेरा एब्सोल्यूट फेवरेट है, मैं इसका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करती हूँ कुकिंग में, काफ़ी हैवी भी है।
यह है कास्ट आयरन का स्किलेट, फ्राइंग पैन भी आप इसे कह सकते हो। एक तो इसका जो फिनिश है ना वो सुपर स्मूथ है, it is like naturally non stick. Also इसका जो ये बेस है ना ये इंडक्शन फ्रेंडली भी है। और ये जो कास्ट आयरन का फ्राइंग पैन है ना, it comes pre season, it is naturally non stick, it fortifies food with iron, enhances taste and can be used for making loads of recipes. And I personally love it for making my stuffed parathas. एकदम बढ़िया बाहर से क्रिस्पी अंदर से वेल कुक्ड पराठे इसमें बनते हैं। Last but absolutely not the least is this wok. ये वोक मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। ये भी स्टेनलेस स्टील का है, ट्राई प्लाई है, थ्री लेयर कंस्ट्रक्शन है इसका। इसके साथ ये हैंडल आता है ना, इसकी वजह से एक तो ग्रिप बहुत ज़्यादा आसान हो जाती है, इसमें खाना स्टर करना बहुत आसान हो जाता है। और ये जो आप इसका इनर सरफेस देख रहे हो ना, ये बहुत ज़्यादा स्मूथ है, तो खाना चलाना इसमें बहुत आसान है, चिपकता जलता नहीं है खाना इसके अंदर। और इसका बेस भी इंडक्शन फ्रेंडली है और ये वोक डिश वॉशर फ्रेंडली भी है। ये मैं काफ़ी वक्त से इस्तेमाल कर रही हूँ and these are my absolute favourites. अगर आप इंटरेस्टेड हैं इनमें से किसी को भी खरीदने के लिए तो इनके लिंक मैं आपको दे दूंगी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप चेक कर सकते हो। ऑल्सो आपके लिए रहेगा एक डिस्काउंट कोड जो मैं स्क्रीन पर भी फ्लैश कर दूंगी, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मेंशन कर दूंगी। इसका इस्तेमाल करने से आपको मिलेगा आपके ऑर्डर पे एक्स्ट्रा डिस्काउंट, मतलब वेबसाइट पे जो भी डिस्काउंट चल रहा है वो तो आपको मिलेगा ही, मेरे डिस्काउंट कोड लगाने से आपको एडिशनल डिस्काउंट मिलेगा। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं in amazing cookwares from the Indus Valley तो वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करना ना भूलें।
तो मैं जो दाल बनाने वाली हूँ, मैं बनाने वाली हूँ मूंगी मसर, यानी ये मसूर की दाल, मलका मसूर कहते हैं इसे। तो ब्रोकन भी आप ले सकते हो, ये होल वाली मुझे ज़्यादा पसंद है जिसका बस छिलका हटा होता है। और आ, मैं कप के मेजरमेंट से ले रही हूँ, तो हाफ कप मैंने दाल लिया है, थोड़ी सी कम मैंने आ, मसूर की दाल ली थी सो that मूंग की दाल मिलाई जा सके। तो प्रोपोर्शन आप कुछ भी रख सकते हो। जो मूंग रहती है ना वो मसूर से थोड़ी सी कम ही रखी जाती है, तो ये दाल बहुत अच्छी टेस्टी बनती है। साथ ही साथ मैंने चावल भी ले लिए हैं। दाल को और चावल को सिर्फ धोना है, सोक नहीं करना है। अभी कुकर के अंदर मैं ये जो दाल है इसको डायरेक्टली ऐड कर रही हूँ और जितना दाल है उससे थ्राइस पानी यहाँ पर ऐड कर देंगे। और आप चाहें तो दाल किसी कंटेनर में डाल के भी रख सकते हो, चाहे तो ऐसे डायरेक्टली दाल को ऐड कर दीजिए कुकर के अंदर। और उसके बाद एक कंटेनर के अंदर मैंने ये rice ऐड कर दिया है और जितना rice लिया है इससे सवा पानी लेना है। तो जो rice है ये भी सोक्ड नहीं है, जस्ट वॉश्ड है। और अब ये कंटेनर को लिड लगा देंगे। उससे पहले कुछ एक चीज़ें मिला लेंगे। तो दाल में मैंने डाला है ऑयल, rice में मैं ऐड कर रही हूँ घी, आप ऑयल भी डाल सकते हो। दोनों में डालेंगे नमक। जो चावल है उसमें थोड़ा स्वाद के हिसाब से नमक और दाल में थोड़ा कम ही नमक ऐड कीजिएगा।
दाल में ऐड किया है मैंने थोड़ा हल्दी भी, बिना हल्दी के हम लोग दाल नहीं उबालते हैं। और इसके बाद ये जो चीज़ें हैं इनको स्टर दे दीजिए। तो जैसा मैं बोल रही थी ना, दाल को भी आप जिस तरह चावल मैंने एक अलग कंटेनर में लिया है ना, इसी तरह के कंटेनर में भी आप ले सकते हो, तो आपका कुकर क्लीन रहेगा। फिर उसके इसमें फिर कुकर में थोड़ा सा पानी ऐड कीजिएगा, आधा ग्लास जैसा। फिर दाल का कंटेनर रखें, फिर चावल का कंटेनर रखें, या फिर मेरी तरह आप दाल नीचे लेयर कर दीजिए और उसके ऊपर फिर चावल का कंटेनर लिड लगा के रख दीजिए। मेक श्योर लिड बहुत टाइट वाली ना हो, क्योंकि ये बहुत गर्म हो जाएगा तो फिर खुलेगी नहीं। ये जो मेरा बर्तन है ना, इसकी लिड एकदम स्मूथ है, तो हाथ से आराम से खुल जाती है विदाउट प्रेशर। ऑल्सो आप इसके साथ इस तरह आलू भी उबाल सकते हो, तो आलू की भी एक साइड में सब्ज़ी फटाफट से हो जाएगी। तो मैं आपको बोल रही थी दाल चावल एक साथ, बट यहाँ तो दाल चावल सब्ज़ी सब एक साथ बनने की तैयारी हो रही है। कुकर को मैंने लिड लगा दिया है और अभी इसे लगभग तीन सीटियाँ ले लेंगे, क्योंकि तीन सीटी में मेरी ये दाल गल जाती है। rice अगर सेपरेटली अगर कुक करते हैं तो एक सीटी चाहिए होती है, बट हम अभी हम दाल के हिसाब से सीटियाँ लगाएंगे। तो तीन सीटी आने दें और उसके बाद फिर गैस बंद कर दीजिएगा। और थाली के लिए मीठे की तैयारी कर रही हूँ मैं, और ये बहुत ही इंटरेस्टिंग, बहुत ही इजी, बहुत ही टेस्टी सा मीठा मैं बना रही हूँ। यह है meethi sevayiyan जो बिना दूध के बनती हैं, ड्राई वाली। तो मैंने थोड़े से घी के अंदर काजू फ्राई कर लिए हैं। आप जो भी नट्स आपको पसंद है वो आप फ्राई कर सकते हैं, होल फ्राई कर सकते हैं, काट करके फ्राई कर सकते हैं। इसके बाद मैं मेजर करके वर्मिसेली ले रही हूँ, सो that पानी को मेजर करके ऐड किया जा सके। तो कितनी भी क्वांटिटी आप वर्मिसेली की ले लीजिए, इसको मैं घी में रोस्ट करूँगी। मेरे पास जो वर्मिसेली है ये प्री रोस्टेड नहीं है, तो मैं इसे अच्छा लाल होने तक रोस्ट करूँगी। अगर आपके पास जो वर्मिसेली है वो रोस्टेड है तो भी उसे थोड़ा सा घी में भून लीजिएगा। अच्छी तरह भुन जाने के बाद जितना वर्मिसेली था उतना ही इसके अंदर पानी ऐड कर दीजिए। वैसे तो ये जो meethi sevayiyan ड्राई वाली रहती हैं, ये जो पतली वाली सेवई रहती है ना उससे बनते हैं। अगर आपके पास वो है तो उससे बनाइएगा, बट मेरे पास वो नहीं थी तो ये जो रेगुलर वर्मिसेली है मैंने इसी से बना दिया है। इसको पकाइए जब तक पानी ख़त्म हो जाए। कुकर में तीन सीटी का ध्यान रखिएगा। और ये जो वर्मिसेली है इसको ढक्कन लगाकर पकाने की ज़रूरत नहीं है, ये ऐसे ही खुले बर्तन में आराम से पक जाती है इतने पानी में। थोड़ा सा इलायची पाउडर मैंने ऐड कर दिया था। और अभी आप ये स्टेज देखिए, पानी दिख भी नहीं रहा है लेकिन थोड़ा थोड़ा गीला भी है वर्मिसेली। तो इस स्टेज पे दो तीन चम्मच आपके स्वाद के हिसाब से चीनी ऐड कर दीजिएगा और चीनी को मिक्स कीजिए। जब तक चीनी डिज़ोल्व हो जाए तब तक इसको पकाएंगे, इसको सूखा नहीं करना है। बस ध्यान दें कि चीनी डिज़ोल्व हो जाए और फिर तुरंत ही इसमें ऐड कर दीजिए आपके जो नट्स हैं, सो that वो भी थोड़ा सा चाशनी अब्जॉर्ब कर लें तो वो फीके फीके नहीं लगेंगे, उनमें भी थोड़ी सी मिठास आ जाएगी। Give it a good mix. और अभी आप ये स्टेज देखिए, बिल्कुल सॉफ्ट गीली गीली सी ये सेवई लग रही है। मैं गैस बंद कर दूंगी क्योंकि ये है ना मॉइस्चर अब्जॉर्ब कर लेती हैं। एकदम सूखी सूखी आप यहीं पर तैयार कर लेंगे ना तो सर्व करने के टाइम तक बिल्कुल ही क्लम्पी ये हो जाएंगी।
और कुकर में तीन सीटी आने के बाद मैंने गैस कर दिया था बंद, इसका प्रेशर अपने आप निकल गया है, तब मैं लिड खोल रही हूँ। आलू देखिए कितने अच्छे से पक गए हैं। थोड़े से बड़े बड़े आलू थे इसलिए मैंने हाफ में काट के रखे थे। छोटे छोटे आलू हैं तो आप होल भी रख सकते हो। चावल भी रेडी हो गए हैं, दाल भी अच्छा पक गया है। चावल को मैं तुरंत ही फ्लफ कर लूँगी, वरना ये चावल का कटोरा केक बन जाएगा। और देखिए कितने बढ़िया मतलब खिले खिले चावल बने हैं। थोड़ा सा दाल का पानी आ गया है, ये भी सुंदर ही लग रहा है, कहीं कहीं पीले पीले हो गए हैं चावल। तो rice रेडी हो गए हैं, अब फटाफट से दाल को तड़का लगाने की मैं तैयारी कर रही हूँ। तो मैंने स्टेनलेस स्टील का कढ़ाई लिया है, इसमें मैं दाल का तड़का लगाऊँगी। और जो लोहे की कढ़ाई है उसमें मैंने डाला है सरसों का तेल, इसमें मैं सब्ज़ी बनाऊँगी। तो सरसों का तेल मैं पकाने के लिए रख रही हूँ दूसरे बर्नर पे, स्लो फ्लेम पे। इसमें जब तक धुआँ आए तब तक जो दाल है उसको तड़का लगा लेते हैं। ऑयल लिया है मैंने, आप घी भी ले सकते हो। ऐड किया है मैंने इसके अंदर थोड़ा सा लहसुन, थोड़ा अदरक एंड then ज़ीरा। शुरू में जो लहसुन है उसको पका लेने से ना बहुत अच्छा टेस्ट आता है दाल में। और जिंजर गार्लिक दोनों थोड़े से लाल लाल हो जाएंगे तो ऐड किया है मैंने प्याज और थोड़ी सी हरी मिर्चें। जिंजर गार्लिक मैंने काट करके ऐड किया है, ऐसे ज़्यादा अच्छे लगते हैं। मतलब जिंजर तो मैंने ग्रेट कर लिया था, गार्लिक काटा है। थोड़ी सी एक सूखी लाल मिर्ची भी मैंने ऐड कर दी है। सारी चीज़ों को थोड़ा भून लेंगे। प्याज को बहुत लाल लाल नहीं करना, थोड़ी ट्रांसलूसेंसी हो जाएंगी तब ये स्वीटेस्ट होती हैं। इतनी देर तक मैं इसको पकाऊंगी और उसके बाद फिर एक टमाटर मैं काट करके ऐसे रफली ही काट करके ऐड कर रही हूँ। बहुत बारीक भी काटने की ज़रूरत नहीं है, दाल में थोड़े दिखते से टमाटर अच्छे लगते हैं, मुझे पर्सनली पसंद आते हैं। और टमाटर ऐड कर दीजिए। थोड़ी ही दाल है, इस उसी के हिसाब से मैंने प्याज वगैरह ऐड की थी। थोड़ा नमक ऐड कर दिया है मैंने टमाटर में, जिससे टमाटर जल्दी से सॉफ्ट हो जाएंगे। और जैसे ही टमाटर थोड़े सॉफ्ट हो जाएंगे, आप लीडल लगाएं तो वो मैश होने लगें, तब करेंगे मसाले। हल्दी का पाउडर, धनिया का पाउडर, लाल मिर्ची का पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला। हल्दी दाल उबालते हुए भी डाली थी तो हल्दी यहाँ कम ऐड करें। अभी ये जो पाउडर मसाले हैं ये अच्छी तरह भून जाएं तब तक मसाला भून लीजिए। दाल ऐड कीजिए। गर्म पानी मैंने कुकर में ही चला करके थोड़ा सा ऐड कर दिया, जिससे जिससे कि कुकर के अंदर चिपकी हुई दाल भी निकल आए। और ये दाल थिकनेस यहाँ पर चेक कर लीजिए और इसको थोड़ा सा पका लेंगे। तब तक मैं भिंडी छोंक दूँ। तो मैंने जो सरसों का तेल है वो गैस बंद कर दी थी, वापस से ऑन करी है। और इसमें ऐड किया है मैंने थोड़ा सा ज़ीरा, लंबे कटे हुए प्याज, थोड़ी सी मिर्ची। प्याज को थोड़ा सा खोल रही हूँ मैं, इसको ज़्यादा भूनना नहीं है, कुछ एक सेकंड ही भूनेंगे। तुरंत ही इसमें भिंडी ऐड कर देंगे। आज मैंने थोड़ी सी इस तरह लंबी लंबी काटी हैं भिंडियाँ, आप कैसे भी काट सकते हो। और इसके बाद मिक्स कर दीजिए। इस वक्त प्याज और भिंडी दोनों ही कच्चे हैं, ये दोनों साथ साथ पक जाएंगे। Give it a good stir. थोड़ा फुल फ्लेम पे ही भून रही हूँ मैं इसे। और ऐड करेंगे मसाले, लाल मिर्ची का पाउडर, थोड़ा ज़्यादा धनिया का पाउडर, थोड़ा सा हल्दी का पाउडर और थोड़ा सा सौंफ का पाउडर मैंने ऐड किया है। सौंफ के पाउडर से अच्छा टेस्ट आता है भिंडी की सब्ज़ी को।
और ये देखो, एक भिंडी मुझे बिना कटी मिली, इसके बाद भी एक भिंडी और रह गई थी जो कटी नहीं थी। Give it a really good stir और मैं सॉल्ट यहीं पर मिला रही हूँ। जो मेरा ये वॉक है, ये थोड़ा पतला है तो इसमें फटाफट से सब्ज़ी बन जाती है। इसमें है ना भुनाई होती ही रहेगी, इसलिए मैंने नमक अभी मिला दिया। अगर मोटे तले का आप बर्तन ले रहे हैं तो भिंडी पक जाने के बाद नमक मिलाइएगा। और मैंने ढक्कन लगा दिया था, दो मिनट के अंदर ही पतली पतली काट रखी हैं, छोटी छोटी भिंडियाँ थी तो ये डन ही होने वाली हैं। थोड़ा सा ऐड कर रही हूँ मैं आमचूर का पाउडर, ज़रा सा गरम मसाला towards the end of it, और उसके बाद इसे स्टर कर देंगे। और अब मैं इसे ढकूँगी नहीं, अब बिना ढक्कन के खुले बर्तन में ही इसको थोड़ा सा भून भून के मैं पकाऊँगी। पक तो ये लाइक नाइन्टी परसेंट गई हैं, बस इसकी भुनाई हो रही है अभी। मैंने अभी ये स्किलेट चढ़ा दिया है, यहाँ पर ऐड करूँगी इसके अंदर थोड़ा सा ऑयल। जो आलू उबाले थे ना, इसको प्रोसेस कर लेंगे। अभी उबले हुए आलू आपके पास तैयार हैं, आप इसका जो चाहे करें, इसके पराठे बना लें, कचौरी बना लें, रसे वाली सब्ज़ी बना लें, जीरा आलू बना लें, या मेरी तरह आलू का भरता, कुछ भी बना सकते हैं। उबले आलू आर वर्सटाइल. मैंने ऑयल के अंदर ऐड किया है थोड़ा ज़ीरा, थोड़ा अदरक, दोनों चीज़ें भुन जाने के बाद थोड़ा सा प्याज, थोड़ी सी कटी हुई हरी मिर्चें। ये जो हरी मिर्चें आज मैं यूज़ कर रही हूँ कुकिंग में, ये ज़्यादा तीखी वाली नहीं है, लाइट लाइट और मोटी मोटी थी, ये कम तीखी होती हैं बट इससे टेस्ट अच्छा आता है सब्ज़ी में। भिंडी अच्छी तरह भुन चुकी है, रेडी है, गैस कर दिया है मैंने बंद। और यहाँ पर जो मेरी प्याज है वो मुझे पकानी नहीं है, बिल्कुल हल्की हल्की पकानी है। भरते में, आलू के भरते में बहुत ज़्यादा पकी हुई प्याज अच्छी नहीं लगती, तो मैंने ऐड कर दिया यहाँ पर एक टमाटर काट कर। और यहाँ ना टमाटर को भूनना है तेल में ही, नमक नहीं डालना, पहले भून लीजिए अच्छी तरह, फिर ऐड करें नमक और मसाले, लाल मिर्ची का पाउडर, थोड़ा सा मैंने धनिया का पाउडर ऐड किया है। हल्दी पाउडर मैं नहीं ऐड करती आलू के भरते में, आपको पसंद है तो आप ऐड कर सकते हो। और अच्छी तरह भुने हुए टमाटर हो, इस चीज़ का ध्यान रखें, सॉफ्ट हो जाएं जब टमाटर, तो जो आपके आलू हैं उसको हाथों से इस तरह रफली मैश करके ऐड कर दीजिए। और ये जो आलू का भरता होता है ना, ये दाल चावल के साथ बहुत अच्छा लगता है। और आलू को ऐड करने के बाद अच्छी तरह से मसाले में मिक्स कर लीजिए। कोई चंक्स बड़े-बड़े लगते हैं तो उन्हें तोड़ लीजिए भरते में, बहुत ही ज़्यादा कोई बड़े चंक्स अच्छे नहीं लगते। और इसे भून लीजिए दो चार मिनट एंड लास्ट में इसमें ऐड कर दीजिए कटा हुआ फ्रेश हरा धनिया, थोड़ा नींबू का रस भी आप मिला सकते हो, बहुत अच्छा लगता है। और सानवी खुशी को तो सबसे ज़्यादा पसंद आया था ये थाली में। बच्चों को आलू की चीज़ें वैसे भी अच्छी लगती हैं, बट ये बना भी बहुत टेस्टी था। Give it a good mix और भरता भी रेडी हो गया है, दाल भी तैयार हो गई है। और ये देखिए कितनी अच्छी दाल पकी है। आ, मुझे ये दाल बहुत अच्छी लगी, मतलब मुझे इस थाली में सबसे अच्छी आ, ये दाल ही लगी। क्रेविंग तो भिंडी खाने की हो रही थी, but I love this dal the most. सारे कंपोनेंट्स हो चुके हैं रेडी, फटाफट से थाली सर्व कर लेते हैं। सबसे पहले मैं लगा रही हूँ आलू का भरता, आप ट्राई करना, ये टिफ़िन बॉक्स के लिए भी एक बहुत ही अच्छी रेसिपी है। बच्चे इसे पराठे के साथ भी एंजॉय करते हैं। Then दाल, इसको भी थोड़ा सा धनिया से मैं गार्निश कर रही हूँ। इसको ऊपर से तड़का लगाने की ज़रूरत नहीं है, ऐसे ही बड़ी स्वाद बनती है। और इसके बाद भिंडी एंड ये वर्मिसली, देखिए कितनी खिली खिली ड्राई वर्मिसली बनकर तैयार हुई हैं। और इसके बाद rice मैंने थोड़ा सा कटोरी से मोल्ड करके ऐड करे हैं, थाली में देखने में अच्छे लग रहे हैं। एंड then थोड़ा सा दही और ये विद chapati हमारी थाली हो गई है रेडी। इसके बाद खाना वाना खाने के बाद मैंने kitchen साफ़ किया, बर्तन वर्तन साफ़ किए, जो दो लोहे के बर्तन मैंने इस्तेमाल किए थे इन दोनों को धो करके मैंने पोंछ करके पका लिया है, मतलब गैस पे रख के इनको अच्छा खासा गर्म कर लिया सो that इनके ऊपर थोड़ा भी पानी ना रहे। इससे फिर इनको सीज़न करने की, ऑयल करने की ज़रूरत नहीं रहती। बाकी बर्तन मैंने डिश वॉशर में लगा दिए, कुछ एक बर्तन मैंने हाथ से भी धो दिए थे जो डिश वॉशर में नहीं गए। और उसके बाद शाम को हम लोग निकले थे बाहर। एक्चुअली हम लोग है ना तकिए बनवा रहे हैं। वैसे तो मैं ऑर्थोपीडिक पिलोज़ जो रहते हैं वो इस्तेमाल करती हूँ, बट अभी पाँच छः साल हो गए हैं उनको। जब मैं ये तकिए बनकर आएंगे ना तब मैं आपको पूरा बताऊंगी कि क्यों क्यों मैं ये तकिए बनवाने के लिए गई हूँ रादर देन मार्केट से रेडीमेड तकिए ख़रीदने के बजाय। तो तकिए का ऑर्डर देकर हम लोग आ गए थे और उसके बाद फिर सीधे हम लोग जा रहे हैं अभी घर। और घर आकर शाम की चाय बना रहे हैं हस्बैंड। छुट्टी के दिन वो मेरे लिए चाय बनाते हैं, उन्हें बनाना अच्छा लगता है, मुझे भी एक आराम मिल जाता है, दूसरे के हाथ की चाय पीने को मिल जाती है। तो बस हम लोग अभी एंजॉय करेंगे हमारी चाय और इसी के साथ आ गए हम इस वीडियो के एंड पर। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी है। वीडियो में कहीं भी कुछ भी आपको अच्छा लगा है तो आप वीडियो को एक लाइक they सकते हो। चैनल अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया तो please subscribe to my channel. जल्दी ही मिलूंगी आपसे एक नई वीडियो के साथ। Till then all of you take really good care of yourself. Take care, bye bye.